प्रिय अभिवाग बंदों, मैं आशिश कम्थानिया अड़ोकेट, आपको साधर नमन तथा बंदन करता हूँ बंदों, जैसा आपको पता है कि 16 मई 23 से GST आपके वेपारिस्थल पर विजिट कर सकते हैं मित्रों, पूरे भारत में एक स्पेशल मोहिम चलाकर वेपारिस्थल की जाच की जानी परस्तावित है हाँ आपने बिल्कुर ठीक ही सुनाए आजकल आपको सुनाई दिया होगा कि CBDT ने GST रिपार्टमेंट में सभी जगा पूरे भारत वर्ष में एक इंस्ट्रक्शन जारी की है जिसमें GST आफिसर्स 16 मई 23 से वेपारियों के वेपारिस्थल पर विजिट करने के लिए उनको आदेशित किया गया है यह एक स्पेशल ड्राइव है जो रेशिशन को आइडेंटिफाई वर वेरिफाई करने के लिए शुरू की जा रही है कि आपने जो GST पंजी करन लिया है वो सही है या नहीं मेंली फेक रेशिशन की जाच करना प्रस्तावित है मित्रो जी एस्टी ऑफिसर्स किसी भी दुकान को विजिट कर सकते हैं ऐसा नहीं कि वो मेरी दुकान पे नहीं आएंगे या आपकी दुकान पे आएंगे ऐसा कुछ नहीं है वो किसी भी शॉक को विजिट कर सकते हैं तो हम तयार रहें कि वो हमारे भी आ सकते हैं ऑफिसर्स व्यापर की बहुत ही बेसिक चीजें चेक करेंगे आपको इस सम्मंद में साधन जो पॉइंट्स हैं वो तो समझ में आने चाहिए मेरे साथ से मैंने कुछ पॉइंट्स बनाए हैं जैसे जीस्ट लॉव में जो जीस्ट लॉव है उसके अधार पर वेपार स्थल पर वेपारी भाईयों को यह कुछ बेसिक चीजों का पता होना चाहिए आप सभी के दोस्त रिश्यदार घर वाले आदी कई ना कई किसी ना किसी वेपार से सर्विस से सप्लाई से जौब वर्क से मैनेफैक्चरिंग ट्रेडिंग आदी से जुड़े होंगे उन सभी के लिए मेरी वीडियो बहुत ही उपयोगी है किर्पया ध्यान से सुनें और समझें आपके बिजनिस के लिए क्या क्या चीजें मेंडेटरी हैं जो आपके वेपार स्थल पर होनी चाहिए नहीं तो अधिकारी आपको नोटिस शुकर सकते हैं पनेटी लगा सकते हैं जैसा कि आपको मालूम है जिस्टी ऑफिसर्स आपके वेपार स्थल पर 16 माई से 15 जुलाई के बीच ये दो माह की जो स्पेशल ड्राइव है उसको चलाकर विजिट करेंगे जिसमें ऑफिसर्स य आएंगे और चेक करेंगे क्या क्या चीज चेक करेंगे आईए इसको समझते हैं हमने कुछ चीजे जो जिस्टी लॉस में वर्नित है वो आपकी दुकान पर शॉप पर वेपार स्थल पर फैक्टरी गुदाम आफिस जो भी आपका वेपार स्थल है वहाँ पर ये चीजे हो नहीं है नमबर एक में दुकान जहां वेपार स्थल आपका मुख वेपार स्थल है जिसे हम लोग प्रिंसिपल प्लेस ऑफ बिजिस कहते हैं मुख वेपार स्थल पर सबसे पहले दुकान के बाहर एक बोर्ड लगाना चाहिए जिसे हम लोग साइन बोर्ड कहते हैं यह signboard पर आपका firm का नाम GST number उस पर address, proprietor ship में अगर firm है तो proprietor का नाम, उसका mobile number ये सब चीजें होनी चाहिए, साथ-साथ उसमे प्रॉप्रेटर, पार्टन, ड्यक्टर या उत्रह नाम होना चाहिए व्यक्तार क्या है, उसकी प्रकृति क्या है जैसे whole sale, retail है, ठेकदारी है, supply है, मरमथ है, job work है, service है लेटेट है, सर्विस का नाम आधी सामाने चीजे बॉर्ड पर होनी चाहिए तो ये तो हो गया आपका एक board जो मुख्य वेपारिस्थल के सामने होना चाहिए यदि मुख्य वेपारिस्थल के अलावा आपका जैसे कोई अन्य वेपारिस्थल अत्रिक्द वेपारिस्थल भी है जो registered है तो वो भी उस पर भी एक board लगा होना चाहिए यदि बोर्ड नहीं लगा होता है तो क्या होगा तो वेपार वेपार इस्थल पर जो हमारे ऑफिसर्स विजिट करेंगे जिस्टी ऑफिसर्स वो आपके उपर जो जिस्टी में बढ़ने था है पैनल्टी 25,000 की CGST और 25,000 की SGST दानों मिलाके 50,000 की पैनल्टी तक लगा सकते ह तो हमें सबसे पहले अपने वेपार इस्थल पर एक बोर्ड का प्रॉपर बोर्ड लगाओ इसका ध्यान लगता है सेकंड पॉइंट यह आता है कि GST देशन सेटिफिकेट का जो प्रमाण पत्र आपको मिला है वो भी विपार इस्थल के अंदर जैसी एंट्री का पॉइंट है जहां एंट्री के सामने ही एक विपार इस्थल जो आपका होगा उस पर वो सेटिफिकेट जो तीन पर्नों का ह होता है वह साफ साफ डिस्पले होना चाहिए यानि दीवार पर चिपका दें उसे वह एंट्री करते ही सब को दिखाए दें ऐसा इस परस्ट रूप से डिस्पले होना चाहिए ठाट क्वाइंट जिस्टी रिटन के बारे में यदि आपने रेशन लिया है तो जिस्टी चाहिए अपने वेपार शुरू किया है या नहीं किया या करने वाले हैं यह आपका निल है यानि कोई खरीद भिक्री नहीं फिर भी आपको जिस्टी या हम लोग जीस्टी आर बोलते हैं रिटन को तो वह आपको बहना अनवार है जैसे कि ने कंपोजिशन इसकीम में यान अंतरगर गूंट कि ये स्टी रिटन के बारे में हम लोग बात कर रहे ते कि जैसा आपको पता है कि जैसे में साप से भरना आने वारे हैं तो यह आपको रिटन मासिक या त्रमासिक भरना होता है चुकि अनवारे इसलिए सबको भरना जरूरी है बहुते वेपारी कभी-कभी जैसे ठेकदार हैं या सर्विस प्रोवाइडर हैं तो उनसे मंगा जाता है कि भाई आपका जीस्टी है तो वो जीस्टी ले लेते हैं रेजिशन तो ले लेते हैं लेकिन उन्हें पता चलता है कि कि हमें अभी काम तो मिला नहीं इसलिए वो भूल जाते हैं रेजिशन लेकि घर बैठ जाते हैं और को रिटन नहीं भरते हैं तो उनके साथ मुश्किले आएंगी उनको पैनल्टी के साथ रिटन भरने होंगे क्योंकि जब जीस्टी रिटन भरना अनवारे इसलिए चाहें बैठ जैसा बी जैसा कुछ भी आपका वेपार है अगर नहीं चल रहे बहुंद है तो आपको शून के रिटन भरने हैं ज्सटी रिटन लगातार भने हैं चाहें वेपार शून हो या निलका तब भी यदि आपकी जीस्टी रिटन पैंडिंग तो जाईए सब से पहले अप सबसे अंतिम रिटन जो कि महार्च की गई है अपकी 3B और जेस्ट यार वन दौनों के प्रिंट निकालके अपने पास रख लीजिए क्योंकि जब आफिसर आपके विपार इस्तल पर आएंगे विजिट करेंगे तो वो आपसे आपके अंतिम रिटन की कॉपी मान सकते हैं तो वो सबसे लेटर्स रिटन की कॉपी वहाँ पर होनी चाहिए चौधा पॉइंट बुक्स ऑफ एकाउंट ये सबसे महत्पूर्ण पॉइंट है बहुत सारे लोग को पता ही नहीं हमें कौन सी बुक्स ऑफ एकाउंट बनानी है यानि किताबे कौन कौन सी रखनी है जैसे खरीद बिकरी तो कर ली हमने खरीद के लिए हमारे पास परचे अब बिकरी के लिए हमने एक बिल बुक्स अबाली इसके अलावे भी बहुत सारी चीज़े जिस्टी कानून में वाड़नेत हैं कम से कम कुछ ये मिनिमम चीज़े हैं जो आपको बुक्स ऑफ एकाउंट वेपार इस्थल पर होनी आनवारे हैं जैसे सेल परचेज के बिल खरीद बिकरी लेजर स्टॉक रेइस्टर आधी आवश्यक प्रपत्र हैं जो जैस्टी ऑफिसर्स वेपार इस्थल पर विजिट करते ही आप से मांगेंगे यदि दिखाएंगे तो बढ़या नहीं दिखाने पर नोटेस पेनलिटी आधी का प्राबधान जैस्टी म के संबन में जैस्टी ऑफिसर स्टॉक रेइस्टर के अनुसार आपका स्टॉक कर सकते हैं इस्टॉक के बारे में आपको पता ही होना चाहिए कि यहां पर कई तरीकी कई पॉइंट का अलग-अलग स्टॉक भी हो सकता है जैसे 5% का 12% का 18% 28% का यह सब अलग-अलग आपके पास स्टॉक रेइस्टर में अंकित होना चाहिए और उससे फिजिकली स्टॉक जो आपकी शॉप गोदाम जैसे विपार इस्टॉक रखने का एक इस्टॉक अलग है जो जीस्टी में आपने दर्ज नहीं कराया है तो आप मुश्किल में आने वाले हैं अगर जो रेइस्ट इसके अलावा जिसे हम लोग प्रिंसिपल प्लेस बिजनेस कहते हैं इसके लावा भी कहीं अगर आपका स्टॉक रखने का इस्थान है या मैनिफेक्ट्रिंग का कोई जॉब वर्क का कोई जगा है तो उसको आप फटा-पट अपने जीस्टी रेइस्टिन में दर्ज करा ल विजिट के दौरान आप उन्हें सारी चीजें समय पर उसी समय वेरिफाई करा सके यह स्पेशल ट्राइव संपूर भारत में जीस्टी के फेक रेइस्टिन के लिए शुरू की गई है तदा अगले दो महां तक लगातार चलेगी यदि आप परिशानी से बिजना चाहते है तो सब वेपार स्थल पर उपलब्द होना चाहिए जिससे जेश्टी ओफिसर आपके उपर परनल्टी ना लगा सके कोई अनकारवाई ना कर सके सभी अभी आपके पास समय है कि आप यह सब रेइस्टर आदी उपलब्द करा ले ताकि आपको जेश्टी ओफिसर परिशान जेश्टी से रेलेटेड कुछ और पॉइंट्स पर डिस्कुसिन कर लेते हैं जेश्टी में परनल्टी नोटस ऑफिसर विजिट छापा आदी से बचने के लिए आपको बहुत ही साबदानी से अपने पास कुछ प्रपत रेइस्टर और एकाउंट साधी रखने हैं कुछ स करने से पहले जो साबदानी आपको बरतनी है आई उस पर चर्जा कर लेते हैं सब्रदम खरीद करते समय सबसे पहले ऑनलाइन यह चेक कर लिए कि जिस पार्टी से आप खरीद कर रहे हैं उसका जीस्टी नंबर एक्टिव है या नहीं तो आप उसके साथ वेपार ना करें करते हुए क्लेम कर लेनी है तो खरीद के साथ प्राप्त हुए बिल काटा परची अनकोई प्रबत्र जो आपके वेपार से संबंदित उस खरीद के साथ आया है उसे समाल कर खरीद वाली फाइल में एक साथ पंच करके रख लें यह तो रिकॉर्ड हो गया खरीद से जी एस्टी ऑनलाइन चेक करें एक्टिव होने पर ही बिल जारी करें उसे बिल बनाने के बाद यदि आवश्यक हो तो इवेविल यानि अगर पचाज़ार से उपर की सेल आपकी तो इवेविल बनाना अनवार है इवेविल बनाए तता अन प्रपत्र और भी कुछ लगाना है जैसे काटा पर्ची आदी वो सब आप नियमनसार लगा दीजिए तथा बिल वा माल को पुना एक बार मिलान कर लीजिए यदि बिल ये मिलान करें कि बिल और माल आपस में मैच करने चाहिए कम यह ज्यादा तो नहीं है बिल पर माल का नाम उसका एक्षेसन कोर्ड संख् क्ला वजन मूल है कुल मूल है जेस्टी लगाते हुए कॉल भुकतान राशी अंके तो नचता किस प्रकार का लंगा ए अगर परदेश के अंदर सेल है तो सब्सुर्देश के बाहर सेल है तो आई सब्सकूश्धि taćक हो जकाते ही है जिरो परसेंट पांच पर聯ध बारा कि चाहिए पूर्तारु का मृता कशलेग estand फो होते हैं आपMr. लगाद में बम छोखेए निरये ताकि आहने हुआर तो आपकि स्टॉक बूक्स के साथ साथ फीजिकल स्टॉक को मिलान सही सही अगले पॉइंट भी बात करते हैं अकाउंट्स बोक्स रेइस्टर बिल बोक्स स्टॉक रेइस्टर आदिस अभी लेखे तुरं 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 समय पर समय समय पर अपडेट करते रहना चाहिए जिससे हमारा कुछ भी मिसमैच ना हो जिस्टी लॉग के प्रफधानों में बढ़ने बुक्स रव अकाउंट्स आपको आपको यह पता है कि बुक्स रव अकाउंट्स साथ वर्ष वर्ष तक समाल कर रखना चाहिए जैसे अभी पिछले साल का फानेश लिए बाइस से इस बीता है तो उनको सबको पैक करके और सफ्टी बाइस और साथ साल का मांग सकते हैं अगले साल छ साल का मंग सकते हैं तो 7 साल तक आपको यह सारे जो से अमयेे घ्चले इसके लिए पर Suite के समय मंगी जाने पर और परस्ठोट करनी चाहिए ताकि C이라im अपके स्थल पर उपलब से किया जा सके यहनि फिजिकल वेरिफिकेशन प्रॉपर हो जाए ऐसा तुरंत रियल टाइम रियल टाइम मतलब जब ऑफिसर मांगे उसी समय यह सब जो समाने जनकारिया हैं जेस्टी से संबंदित आपके रेशन से संबंदित वो आपको याद होनी करें और हम भी प्रभू से प्रात्ना करते हैं कि आपका व्यपाद दिन प्रते दिन उन्नती करें और आप आगे बढ़ते रहें किसी भी परिशानी के साथ आपके सामने कोई परिशानी ना आए और हम लोग आपके लिए हमेशा खड़े हैं अगर कोई समस्या आती है तो हम सारी है जो हमारी हमारे पार्ट से जाना है आपको वह होता रहे हैं धन्यवाद मैं आशिश कम्ठाने आडवकेट रामपुर से आप सभी का अभार वेक्ट गरता हूँ अगर मेरी द्वारत गई यह जानकारियां आपको अच्छी लगें तो आप अपने मित्रों जो परपार करते हैं जिने सामाने जानकारियां होनी चाहिए और इस इस पेशल ड्राइब में परिशान नी से बचना चाहते हैं तो करपया मेरा ये एक बार वीडियो गो थू हो लिजिए और अगर और भी कोई समस्य आए तो आप मुझे डायक मेरे मोबाइल नंबर इमेल धन्यवाद जाहिए